नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और इंटरेस्टिंग सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हुए हैं। मामला है अपने बेटे पड़ोसी पाकिस्तान को लेकर। पाकिस्तान जिसको, जो कि हालांकि बेटा ये भारत का ही है लेकिन थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है, हो चुका है बिल्कुल पूरी तरह से कंगाल, सारी चीज़ें बेचने के लिए मजबूर हो चुका है। कई बार अपने सेशंस के अंदर हमने डिस्कस किया है कि पाकिस्तान ने अपनी सड़क बेच दी, पाकिस्तान ने अपना एलएनजी पोर्ट बेच दिया, चाहे पाकिस्तान ने अपनी जहाज़ बेच दिए, सब कुछ बेचने की इनकी जो है तैयारी चल चुकी है क्योंकि कर्जा हो चुका है अपरंपार। उसके बाद अब जो है कराची का जो इनका पोर्ट है, पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा व्यस्ततम पोर्ट जो है वो कराची पोर्ट है। इसको बेचने की तैयारी चल रही है, मजबूरी में ये बेचा जा रहा है। डिस्कस करेंगे क्या है मामला, इंडिया से क्यों इन्हें फ़िलहाल जलन महसूस हो रही है, दुनिया भर के अंदर कर्ज इनको अब कोई देने को तैयार नहीं है, महंगाई जो है वो छू चुकी है आसमान, इन्फ्लेशन बम जो है इनके यहाँ पर फट चुका है। यहाँ देखते हैं आप, फूड इन्फ्लेशन की अगर बात की जाए तो पाकिस्तान के अंदर 48.65, लगभग 50% जो है महंगाई बढ़ चुकी है पिछले साल की तुलना में। आपके मन में प्रश्न आएगा भारत के अंदर क्या हालात हैं इसके, तो भारत के अंदर फ़िलहाल जो दर है फूड इन्फ्लेशन की वो लगभग 2.39, लगभग 2.5% की दर से महंगाई जो है पिछली वर्ष के मुकाबले भारत के अंदर अब तक बढ़ चुकी है इस वर्ष। तो भारत के हालात ये हैं। आगे अगर बात करें इन्फ्लेशन, ओवरऑल जो इन्फ्लेशन रेट है ये तो भोजन खाद्य पदार्थ की चीज़ें थी, लेकिन अब जो ओवरऑल इन्फ्लेशन बाकी जितनी भी चीज़ें हैं जैसे गाड़ी है, घर है, मकान है, जो भी कुछ है, उन सब के अंदर जो महंगाई की दर है पाकिस्तान के अंदर है वो 38% महंगाई की दर, लगभग 40% की दर से महंगाई पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष इनके यहाँ हो चुकी है। फिर भी भारत के साथ कंपैरिजन करने की जब बात आती है तो भारत की हालांकि कंपैरिजन अब इंडिया के साथ बिल्कुल नहीं होना चाहिए, और आप भी जैसे ही पाकिस्तान का नाम सुनते हैं तो मनोरंजन करने के लिए आ जाते हैं कि एंटरटेनमेंट नहीं हुआ है काफ़ी दिनों से, तो चलो पाकिस्तान की बात ही सुन लेते हैं। तो इंडिया के अंदर जो महंगाई के हालात हैं 4 से लेकर 6% तक ही मान्य है, लगभग इतनी ही महंगाई टोटल भारत के अंदर फिलहाल चल रही है। Pakistan Shehbaz Sharif government failure to seal deal with IMF, एक संस्था है जो कि लोन देती है, कर्जा देती है। आईएमएफ ने लगभग लगभग इनसे मना ही कर दिया है कि हम आपको कर्ज नहीं दे सकते। कई बार अपनी शर्तें मनवा ली हैं, पेट्रोल डीजल के दाम इनके देश में ये आईएमएफ बढ़वा चुका है, और लेकिन फिर इसके बाद भी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कहता है कि हम आपको कर्जा नहीं देंगे, लगभग लगभग मना ही कर दी गई है। पाकिस्तान के एक्स सेंट्रल बैंक चीफ जो हैं, जैसे भारत के अंदर आरबीआई, आरबीआई, आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसी तरह से पाकिस्तान का जो सेंट्रल बैंक है उसके एक्स चीफ कहते हैं कि भारत, ये जो पाकिस्तान है किसी भी वक्त डिफ़ॉल्ट कर सकता है। डिफ़ॉल्ट यानी कि फेल नेशन ये हो सकता है, जिस प्रकार से अभी श्रीलंका पीछे हो चुका था।
उसी तरह से ये फेल नेशन हो चुका है। आपके मन में प्रश्न आएगा कि लगातार कई सेशंस के अंदर ये बात हुई है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने वाला है, डिफ़ॉल्ट होने वाला है, लेकिन होता क्यों नहीं है? तो क्यों नहीं होता है, इसकी वजह है पाकिस्तान के पापा जी यानी कि इंडिया। कारण ये है कि चाइना जैसे देश जो हैं, जो भारत विरोधी देश हैं, वो पाकिस्तान की मदद सिर्फ इसीलिए कर देते हैं कि भारत का ये पड़ोसी है, कहीं इसके फेल होने से भारत की जीत टाइप की कोई चीज़ ना हो जाए, पाकिस्तान बर्बाद ना हो जाए। अप्रैल 2023 से लेकर जून 2023 तक पाकिस्तान नीड्स टू रिपे 77.5 बिलियन डॉलर। कर्जे की हद देखिए आप, अप्रैल 2023 से से लेकर 26 जून तक इन्हें 77.5 बिलियन डॉलर चुकाने हैं। इनकी इकोनॉमी जो है, इनकी जो मार्केट है, है कितना बड़ा, वो है साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर का इनका मार्केट है। अब साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर का जो टोटल मार्केट है उसमें से 77.5 बिलियन डॉलर इन्हें सिर्फ कर्ज चुकाना है। लगभग एक चौथाई अपनी टोटल इकोनॉमी का इन्हें कर्ज चुकाना है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इनके पास है नहीं, कर्ज जो है वो लगातार चुकाने हैं। ऐसी स्थिति में बर्बादी क्या आलम है बर्बादी का, आप अब समझ सकते हैं। इंडिया का कितना रिजर्व है, तो इंडिया जो है फिलहाल कितनी बड़ी इकोनॉमी बन चुका है, तो लगभग तीन पॉइंट सात तीन बिलियन डॉलर की इकोनॉमी भारत बन चुका है, लगभग ट्रिलियन डॉलर की, बिलियन नहीं ट्रिलियन डॉलर। ये फिलहाल बिलियन के अंदर खेल रहे हैं, भारत जो है वो ट्रिलियन डॉलर की इतने की इकोनॉमी बन, लगभग सवा चार ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी भारत बन चुका है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की अगर आप बात करते हैं तो यहाँ आपको दिखाई देता है चौथे नंबर पर इंडिया जो है दुनिया के अंदर फॉरेक्स अपने साथ रखता है और पाकिस्तान जो है एक सौ छठवें नंबर पर आता है फॉरेक्स रखने में। इनके पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी नहीं है। लेकिन अब हम अपना कंपैरिजन इस पाकिस्तान से ना करके हम जो हैं ऊपर लगातार बढ़ रहे हैं और चाइना से हमारा कंपटीशन चलता है। चाइना जो है फ़िलहाल टॉप पर बैठा हुआ है फॉरेन एक्सचेंज के मामले में और भारत भी लगातार चीन की ओर बढ़ता हुआ अग्रसर है, तेज़ी से काम जो है वो चल रहे हैं। इसी बीच आप खबर पढ़ते हैं, government to hand over sea ports to UAE. United Arab Emirates नाम का जो एक देश है उसको पाकिस्तान बेच रहा है अपना सी पोर्ट यानी कि बंदरगाह। Pakistan में hand over Karachi port terminals, Pakistan to hand over Karachi port terminals to UAE. बेहतरीन ये खबर है। महाकंगाली झेल रहा पाकिस्तान डिफॉल्ट होने की कगार पर है और अब अपने कराची बंदरगाह को संयुक्त अरब अमीरात को बेचने जा रहा है। पाकिस्तान ने एक कमेटी का गठन किया है ताकि कराची पोर्ट टर्मिनल को यूएई को सौंपने के लिए डील को अंतिम रूप दिया जा सके। पाकिस्तान सरकार ने आपातकालीन फंड हासिल करने के लिए पिछले साल एक कानून बनाया था और अब उसी के तहत कराची पोर्ट टर्मिनल को यूएई को दिया जा रहा है। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि तमाम चीज़ें ये बेचते जा रहे हैं, इनके यहाँ पर क्या सुप्रीम कोर्ट नहीं है, क्या इनके यहाँ पर अन्य व्यवस्थाएं नहीं हैं जो कि इन्हें बेचने से रोक लें कि सरकार जो है अपने संसाधनों को बेच रही है। तो असल में इन्होंने पूरी तगड़ी व्यवस्था कर रखी है अपनी एक ऑर्डिनेंस अध्यादेश पास करा लिया है, जिससे कि देश के अंदर कोई भी संस्था इनके इनके ऊपर सवाल नहीं उठा सकती, ये चाहे कुछ भी बेच लें, ऐसा इनके द्वारा काम किया गया था। यहाँ आप देख सकते हैं the Pakistan federal cabinet have approved an ordinance, एक अध्यादेश को मंजूरी दे दी गई, to bypass all procedures for the process and और मतलब बेचने का जितना भी प्रोसेस होता है, जो भी प्रोसीजर फॉलो करने पड़ते हैं उसको ये बाईपास कर दें, कोई प्रोसीजर वगैरह फॉलो नहीं करना, बेचना है तो बेच दो। ऑल्सो अबॉलिश्ड रेगुलेटरी चेक्स, जो चेक वगैरह होते हैं, रेगुलेशंस वगैरह जो हैं इनके यहाँ पर, उन सबको पीछे छोड़कर ये जो है सीधे बेच सकते हैं, ऐसा इन, इन्होंने अपना कानून बना लिया था। The Pakistan government has also barred the courts, court जो है इनके उनके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया है इन्होंने, of the country from entertaining any petition against the sale of assets, कि देश के जो असेट्स हैं, देश के जो संसाधन हैं, यदि वो बेचे जाते हैं, उन सरकार उनको बेचती है और कोई व्यक्ति या कोई संस्था इनके देश के कोर्ट के अंदर जाकर कोई अपील या फिर पिटीशन दायर कर देता है तो कोर्ट जो है उस पिटीशन को नहीं सुनेंगे। तगड़ी व्यवस्था इन्होंने कर रखी है कि हम जो है पूरा देश बेच कर मानेंगे और कोई हमें रोक नहीं सकता है। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान सरकार और यूएई की सरकार के बीच कराची बंदरगाह को लेकर बातचीत चल रही है। पाकिस्तान सरकार को अब कहीं से लोन नहीं मिल रहा है। अब यूएई जो है वो इनका काफ़ी हिमायती देश रहा है। वही यूएई है जो कि भारत के अंदर जम्मू कश्मीर के में बहुत बड़ा एक शॉपिंग मॉल का निर्माण कर रहा है। अब ये यूएई इनकी मदद कर देता था, कई बार कर्जा दे चुका है, लेकिन इस बार यूएई ने भी इनके तमाचा मार दिया कि अब जो है कर्जा फ्री में नहीं देंगे, हमें कुछ ना कुछ चीज़ पकड़ाओ। तो इन्होंने जो है कराची बंदरगाह ऑफर कर दिया। पाकिस्तान सरकार को अब कहीं से लोन नहीं मिल रहा है, इसी वजह से वह अब तेज़ी से अपनी संपत्तियां बेच रहा है। अगर पाकिस्तान को पैसा नहीं मिला तो वह श्रीलंका की तरह से डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। इससे पहले यूएई ने साफ कर दिया कि वह अब पाकिस्तान को तब तक कोई लोन नहीं देगा जब तक कि शहबाज सरकार देश की कोई संपत्ति उसके हवाले नहीं कर देती है। कराची पोर्ट की यदि आप बात करें तो पाकिस्तान का सबसे व्यस्त पोर्ट जो है वो है कराची पोर्ट। लगभग चौरासी परसेंट जो है वो इसका कंट्रीब्यूशन रहता है, जितनी भी टोटल कस्टम ड्यूटी पाकिस्तान में कलेक्ट की जाती है उसकी चौरासी परसेंट लगभग 2021-22 ईयर के अंदर इसी कराची पोर्ट से आई थी। UAE based port terminal operator seek direct shipment connection between Karachi and Sharjah. मतलब कुल मिलाकर ये है कि यूएई को इससे क्या फ़ायदा होगा, तो यूएई के अंदर और पाकिस्तान के अंदर डायरेक्ट एक कनेक्शन मिल जाएगा। अब कनेक्शन यहाँ आप इससे समझ सकते हैं, ये देश आपको दिखाई देता है यूनाइटेड अरब अमीरात, जो कि ओमान की खाड़ी से होता हुआ जाता है, सीधे रास्ता इसका पाकिस्तान तक। ये है यहाँ पाकिस्तान का कराची पोर्ट। तो अब यूएई की यदि आप स्थिति समझते हैं तो बड़ी मात्रा में पाकिस्तानी यहाँ पर रहते हैं। सबसे ज़्यादा अगर कोई विदेशी रहता है यूएई के अंदर तो वो रहते हैं इंडियंस। इंडियंस के बाद दूसरे नंबर पर आते हैं पाकिस्तानी। पाकिस्तानी यहाँ पर करते क्या हैं तो लगभग 80 परसेंट पाकिस्तानी यहाँ पर टैक्सी चलाते हैं, बाकी सारे के सारे झाड़ू वाड़ू लेकर सफाई वगैरह यहाँ पर करते हैं।
ऐसी स्थिति में पाकिस्तान के जब इतने लोग रहते हैं तो इन्हें ज़रूरत है कि डायरेक्ट जो है इनके यहाँ पर, क्योंकि यूएई से कोई सामान वगैरह लेकर ये जाते हैं तो डायरेक्ट शिपमेंट के लिए इनको पोर्ट अब उपलब्ध हो जाएगा। UAE confirms to IMF support of dollar one billion to Pakistan. एक बिलियन डॉलर की ये सपोर्ट कर रहे हैं पाकिस्तान को, ऐसा आईएमएफ को इन्होंने बताया है। दुनिया के बारह देशों से शहबाज शरीफ गुहार लगा चुका है कि हमारी मदद कर दीजिए। यूएई ने कहा कि वह पाकिस्तान को एक अरब डॉलर देगा ताकि उसे आईएमएफ से लोन मिल सके, लेकिन अभी तक उसने इसे जारी नहीं किया है। हालांकि विश्लेषक अब पाकिस्तान सरकार को इस तरह की पहली डील के लिए आगाह भी कर रहे हैं। इसी बीच पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने अंतिम प्रयास के तहत सोमवार को करीब एक दर्जन प्रभावशाली देश से गुहार लगाई कि वे आईएमएफ से लोन दिलवाने में उनकी मदद करें। पाकिस्तान आईएमएफ से 6.5 अरब डॉलर का बेल आउट पैकेज चाह रहा है। शहबाज शरीफ ने पश्चिमी देशों, यूरोपीय और एशियाई देशों के राजदूतों से मुलाकात की है। शहबाज ने इन राजदूतों से कहा है कि वे लोन हासिल करने में मदद करें। जिन देशों के राजदूतों से शहबाज शरीफ गिड़गिड़ाए हैं उनमें America, Britain, France, Germany, Japan, चीन, सऊदी अरब, कतर और यूएई शामिल हैं। कई राजदूतों ने शहबाज शरीफ के लोन पर सफाई तक मांग ली। शहबाज सरकार ने इस बैठक को गोपनीय रखा और अब इसका खुलासा पाकिस्तानी मीडिया ने सूत्रों के हवाले से कर दिया है। पाकिस्तान के जो फाइनेंस मिनिस्टर मिनिस्टर हैं, इनके वित्त मंत्री हैं, जिस व्यक्ति का नाम है इसाक डार, वो ब्लेम करता है जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस को कि आईएमएफ हमें लोन क्यों नहीं दे रहा है, क्योंकि दुनिया के अंदर फिलहाल जियोपॉलिटिकल समस्याएं चल रही हैं, जैसे कि रसिया यूक्रेन युद्ध है या फिर चीन का जो है ताइवान के ऊपर हमला करना करने की संभावना है। तो इन सब समस्याओं का बहाना मार रहे हैं कि इनके देश के अंदर इनकी जनता थोड़ी सी बात इनकी सुन ले। बिटवीन जुलाई से दिसंबर Pakistan must repay an additional चार बिलियन डॉलर, मतलब कुल मिलाकर जुलाई से लेकर दिसंबर तक इन्हें चार बिलियन डॉलर का कर्जा हर हाल में चुकाना है। पैसा है नहीं, पता नहीं कहाँ से ये लाएंगे। इसी बीच हमने कुछ दिन पहले, लगभग तीन हफ्ता पहले एक खबर आपके साथ साझा की थी कि क्या रूस जो है वो भारत को धोखा दे रहा है, कि पाकिस्तान के साथ व्यापार बढ़ा रहा है। इसके खबर के अंदर बताया गया था कि रसिया से सस्ता तेल मिल चुका है पाकिस्तान को। ऐसी बात इसके अंदर बताई गई थी क्योंकि पाकिस्तान के द्वारा ऐसा दावा किया गया था कि रूस के डिस्काउंटेड रेट पर हमें तेल मिल चुका है। अब क्यों ऐसा ये कर रहे थे? क्योंकि इन्हें करनी है भारत की होड़। भारत जो है रसिया से सस्ता तेल खरीदता है। ऐसी दौड़ में ये भी चाहते थे कि इनका भी थोड़ा सा नाम इनके देश में हो जाए, सरकारों की इज्जत इनके देश में बच जाए, इसीलिए इन्होंने लंबे चौड़े वादे कर दिए थे। तो इसी चक्कर में, इनके वादे के चक्कर में भारत को भी संदेह हुआ था कि पाकिस्तान के साथ रसिया व्यापार बढ़ाकर कहीं भारत को बाईपास तो नहीं कर रहा है। इसी के बाद हमने लगभग तीन दिन पहले आपके साथ एक सेशन साझा किया था जिसमें बताया गया था आखिर पाकिस्तान को लेनी ही पड़ी भारत की मदद, पाकिस्तान के साथ हो गया खेला। खेला क्या हुआ था इनके साथ?
तो जो तेल इनके यहाँ पर पहुँचा था वो अल्टीमेटली इंडिया की कंपनी ने रिफाइन करने के बाद भारत ने खरीदा था तेल बावन डॉलर प्रति बैरल के रेट से और अपने यहाँ पर रिफाइन करने के बाद उसको पाकिस्तान को पकड़ा दिया। पाकिस्तान को पकड़ाया गया था लगभग उनहत्तर डॉलर प्रति बैरल के रेट से। तो पाकिस्तान के साथ अच्छा खासा खेला हो गया। अब इसी बीच सस्ते तेल को लेकर, डिस्काउंटेड रेट को लेकर, क्योंकि पाकिस्तान के द्वारा बताया जा रहा था अपनी बहुत बड़ी जीत है ये, शहबाज शरीफ के द्वारा पूरे देश के लोगों को बताया जाता था कि जो हमने वादा किया था वो पूरा कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। रसिया ने इस बात को अब क्लियर कर दिया है। रसिया ने कहा है, Russia says it's selling oil to Pakistan, कि वो पाकिस्तान को तेल बेच तो रहा है विदाउट स्पेशल discount, किसी प्रकार का कोई discount पाकिस्तान को बिल्कुल नहीं दिया जा रहा है। रसिया की तरफ से ये खबर आती है, इनकी फिर से एक बार किरकिरी हो जाती है। Russia confirmed Friday that it has started exporting oil to Pakistan. Russia ने बताया है कि पाकिस्तान को तेल हम बेच रहे हैं and had agreed to accept Chinese currency as a payment. Payment के लिए क्या ले रहे हैं? चाइना का जो युआन है उसको एज अ पेमेंट ले रहे हैं। Clarifying that the South Asian country did not receive any exclusive discount, किसी तरह का कोई discount इनको नहीं दिया गया है on the purchase of deal. Oil deliveries to Pakistan have begun. There is no special discount for Pakistan. It is the same for other buyers. जैसा और लोगों के साथ है उसी प्रकार से पाकिस्तान को भी तेल दिया जा रहा है। अब थोड़ी सी बात आती है, मोदी जी लैंड कर चुके हैं जाकर अमेरिका के अंदर, अमेरिका की स्टेट विजिट पर। चार साल के अंदर किसी देश के एक ही नेता को अमेरिका के अंदर स्टेट विजिट पर बुलाया जा सकता है। पीएम मोदी को इनवाइट किया गया था जो बाइडन और जो अमेरिका की प्रथम महिला हैं जिल बाइडन, उनके द्वारा डिनर वगैरह का भी आयोजन किया जाएगा। सब चीज़ों का आयोजन बाकायदा किया जाएगा। तीन दिन की इनकी ये ऑफिशियल विजिट होने वाली है। इसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो जलन है वो महसूस होनी शुरू हुई और जलन जो है जब महसूस हुई तो इन्होंने जलन की उल्टी भी कर दी। क्या बोल रहे हैं ये? हर बड़ा देश भारत से जुड़ना चाहता है। हर बड़ा देश भारत से क्यों जुड़ना चाहता है? क्योंकि भारत जो है वो एक बहुत बड़ा बाजार है, ऐसा इनके द्वारा बोला गया है। ये कौन है व्यक्ति जिन्होंने बोला है? तो ये हैं पाकिस्तान के रक्षा मंत्री, नाम है इनका ख्वाजा आसिफ। इन्होंने कहा कि अमेरिका की ओर से भारत के साथ संबंधों को गहरा करने से इस्लामाबाद को कोई समस्या नहीं है, बशर्ते इससे पाकिस्तान को कोई नुकसान ना हो। मीडिया में शनिवार को आई खबरों में यह जानकारी दी गई है। अमेरिकी magazine new week news week के साथ एक इंटरव्यू में रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफ ने कहा कि भारत 1.3 अरब से ज़्यादा लोगों का एक बहुत बड़ा बाजार है। अब ये इतनी लंबी चौड़ी बातें कर रहे हैं, आप समझ सकते हैं पता नहीं क्या मुंह लेकर ये इतनी बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं। रक्षा मंत्री ने भारत की ओर से अमेरिका, अमेरिका के साथ संबंधों को मजबूत किए जाने के संबंध में एक सवाल का जवाब देते हुए ये बातें सारी बोली हैं। उनका इस संबंध में इंटरव्यू शनिवार को न्यूज़ वीक में प्रकाशित हुआ। आसिफ ने कहा, मुझे लगता है कि अमेरिका के भारत के साथ साझेदारी बढ़ाने में हमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर इससे पाकिस्तान को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है तो पाकिस्तान को क्या नुकसान इंडिया पहुंचा सकता है? खुद ही तुम बर्बाद हो चुके हो, अपने कर्मों के कारण बर्बाद हो चुके हो। इंडिया क्या तुम्हें अब और लात मारेगा? इंडिया ने अगर एक लात और मारी तो बिल्कुल पाताल के अंदर घुसना तुम्हारा तय हो जाएगा। हम शांति से जीना चाहते हैं, तुम शांति से ना आज तक जी जिए हो और ना तुमने दुनिया को शांति से जीने दिया है। दुनिया को जो आतंकवाद तुमने दिया है अब वही आतंकवाद तुम्हें डसने को पूरी तरह से तैयार है। हालांकि उन्होंने कहा पाकिस्तान पड़ोसियों और क्षेत्रीय साझेदारों के अच्छे संबंध चाहता है। धीरे धीरे आ रहे हो लाइन पर, दिखाई देता है तुम्हारी हरकतों से। उन्होंने कहा हमारी चीन के साथ साझा सीमा है, हमारी अफगानिस्तान, ईरान, भारत के साथ साझा सीमा है। अगर संबंध अच्छे नहीं है तो हम उनके साथ अपने संबंधों को बेहतर बनाना चाहेंगे। हम शांति से जीना चाहेंगे चाहते हैं। अगर शांति नहीं है तो हम कभी भी अपनी अर्थव्यवस्था को बेहतर नहीं बना सकते हैं। भारत एक बहुत बड़ा बाजार है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि भारत 1.3 बिलियन से अधिक लोगों का एक बहुत बड़ा बाजार है। दुनिया में हर जगह अन्य बड़ी अर्थव्यवस्थाएं उन्हें भागीदार बनाना चाहती हैं, लेकिन पाकिस्तान बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था नहीं है, यह एक कमज़ोर अर्थव्यवस्था है। उन्होंने कहा पाकिस्तान को ऐसी स्थिति में नहीं धकेला जाना चाहिए जहां उन्हें कुछ बहुत कठिन विकल्प चुनने पड़ें। असल में कठिन विकल्प की जो बात है वो किस ओर इशारा करती है? असल में इन्होंने जो है किसी समय चुराने के बाद कहीं से चुरा कर लाए थे, रसिया से न्यूक्लियर वेपन की टेक्नोलॉजी ये चुरा कर लाए थे और चुराने के बाद इन्होंने बना लिया एक न्यूक्लियर हथियार। अब उसी की धमकी जो है वो पूरी दुनिया को देते रहते हैं। कठिन विकल्प से इनका जो अर्थ है शायद यही हो सकता है कि न्यूक्लियर बम वगैरह ये फोड़ देंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो नेता हैं वो हमेशा परमाणु बम की बात करते हैं। इनके एक नेता खुद ही ये बात बोल चुके हैं कि पाकिस्तान को जब दुनिया के सामने पैसा मांगने जाना चाहिए तो एक हाथ में तो अपने रखना चाहिए कटोरा, कटोरा लेकर भीख मांगो, और दूसरे हाथ में रखना चाहिए परमाणु बम। परमाणु बम रखो एक हाथ में, दूसरे हाथ में कटोरा रखो, फिर जो है दुनिया तुम्हें भीख देगी। ऐसा इनके द्वारा, इनके नेता के द्वारा स्वयं बोला गया है। चाइना जो है एक बहुत बेहतरीन काम पाकिस्तान के साथ करने जा रहा है। असल में खबरों को देखकर लगता है कि एक समय आने वाला है कि पाकिस्तान चाइना जो है वो ही खरीद लेगा इस पूरे पाकिस्तान को। China signs deal with cash strapped Pakistan to set up nuclear power plant. एक परमाणु पावर प्लांट जो है पाकिस्तान के साथ बनाने की डील चली है चाइना की, जिसके तले सीपीईसी नाम का जो इनका प्रोजेक्ट है उसके चलते पाकिस्तान चीन के कर्ज के अंदर दब चुका है और आगे इस प्रकार की जो डील्स हो रही हैं और कर्जे के अंदर ये दबने वाला है। अंततः चीन को ही अपने सारे संसाधन ये सौंप देगा, ऐसा प्रतीत होता है।
लगभग 4.8 बिलियन डॉलर इसके अंदर खर्च होने वाले हैं। 1200 मेगावाट का न्यूक्लियर पावर प्लांट बनेगा, चाइना की मदद से ये प्लांट बनाया जाएगा। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।